Hello friends, welcome once again. आज हम बात करेंगे भारत की प्राकृतिक वनस्पतियों के बारे में। पिछले दो वीडियो में हम भारत में पाई जाने वाली मिट्टियों और उनकी विशेषताओं पर चर्चा कर चुके हैं। आज हम बात करेंगे भारत में प्राकृतिक वनस्पतियों के वितरण के बारे में। भारत में मुख्य रूप से पाँच प्रकार के वन पाए जाते हैं, जिसमें से उष्णकटिबंधीय पतझड़ वन, वेलांचली अनूप वन जिनको हम लोग डेल्टाई वन भी कहते हैं, उष्णकटिबंधीय सदाबहार व अर्ध सदाबहार वन, उष्णकटिबंधीय कांटेदार झाड़ियाँ और पर्वतीय वन। ये मुख्य रूप से छह प्रकार के वनों का वितरण भारत में पाया जाता है। हम देख लेते हैं कौन-कौन से इलाकों में कौन-कौन से वन पाए जाते हैं, किस प्रकार के वन पाए जाते हैं, उनका वितरण किस प्रकार से है। जैसा कि जो पूरा का पूरा पहाड़ी क्षेत्र है हमारा, जम्मू कश्मीर से लेकर के हिमाचल प्रदेश, फिर उत्तराखंड, बाकी का हिस्सा नेपाल में चला जाता है, फिर आने वाले हिस्से में सिक्किम, सिक्किम के बाद में अरुणाचल प्रदेश का ऊपरी हिस्सा। तो इस हिस्से में ये सारे के सारे राज्यों में कौन से वन पाए जाते हैं, तो सारी के सारे राज्यों में पर्वतीय वन पाए जाते हैं, पर्वत वाले वन पाए जाते हैं। चूँकि इलाका भी पर्वतीय है तो वन भी पर्वतीय ही पाए जाएँगे। दूसरे स्थान पर अगर हम बात करें, जो सबसे बड़ा वनों का प्रतिशत है वो उत्तर प्रदेश से लेकर के आते हुए मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश के बाद कुछ हिस्सा महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र से होते हुए फिर एक पतली पट्टी के रूप में कर्नाटक से होते हुए फिर आंध्र प्रदेश में, और तेलंगाना बीच में जो है तेलंगाना का अलग हो जाता है आंध्र प्रदेश में, और उसके बाद में तमिलनाडु में। इधर हम देखें तो आंध्र प्रदेश के साथ साथ उड़ीसा में, छत्तीसगढ़ में, झारखंड में, उसके बाद में बिहार में, और बिहार से बढ़ते हुए इधर फिर वापस हम लोग आ जाते हैं उत्तर प्रदेश में। तो सबसे बड़े इलाकों में पाए जाते हैं जो वन, वह है उष्णकटिबंधीय पतझड़ वन। हमारे यहाँ पे सब जगह पे पतझड़ वन पाए जाते हैं। तो गर्म इलाकों में हम हैं, उष्णकटिबंध में हैं, और हमारे यहाँ वनों के प्रकार कौन से हैं, पतझड़ वन है। इसके अलावा हम बात करें अगर वेलांचली अनूप जल जो सदाबहार जिनको हम लोग डेल्टाई वन कहते हैं, डेल्टाई वन जहाँ पाए जाएँगे जहाँ डेल्टा बने होंगे। डेल्टा मुख्य रूप से तीन जगहों पे बनता है भारत के भीतर में। अगर हम देखें तो एक डेल्टा बनता है जिसको हम लोग कहते हैं गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा, जिसका नाम बहुत प्रसिद्ध है, दुनिया का सबसे बड़ा डेल्टा है, सुंदरबन डेल्टा हम सभी जानते हैं। इसके अलावा ये दो नदियों के मिलने से एक डेल्टा बन गया है, कौन कौन सी, गोदावरी और कृष्णा। तो गोदावरी रिवर और कृष्णा रिवर आकर के जो आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के बीच में एक डेल्टा बन गया है, वो दोनों नदियों के बीच का एक डेल्टा, एक डेल्टा हुआ होगा। एक डेल्टा है जो है महानदी डेल्टा, तो महानदी का डेल्टा और कृष्णा गोदावरी डेल्टा और सुंदरबन डेल्टा, ये तीन डेल्टा जहाँ पर है वहाँ पर कौन से वन पाए जाते हैं, अनूप वन पाए जाते हैं, वेलांचली वन पाए जाते हैं। राजस्थान का पूरा इलाका, राजस्थान के साथ साथ में गुजरात, सौराष्ट्र, काठियावाड़ का पूरा पूरा इलाका और कच्छ का रन, यहाँ पर किस प्रकार के वन पाए जाते हैं, तो यहाँ पर पाए जाते हैं उष्णकटिबंधीय कांटेदार झाड़ियाँ। जहाँ पर बारिश की मात्रा कम होगी, न्यूनतम होगी, वहाँ पर कांटेदार झाड़ियाँ ही पाई जाएँगी। तो इस पूरे इलाके में अगर हम देखें तो किस प्रकार का वन पाया जाता है तो उष्णकटिबंधीय कांटेदार झाड़ियाँ पाई जाती हैं। <clears throat> इसके अतिरिक्त अगर हम देखें तो जो कर्नाटक के हिस्से में एक सींगनुमा उभार हमें ये दिखाई दे रहा है, इसके अतिरिक्त तेलंगाना वाला इलाका और आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के मध्य का ये इलाका, यहाँ पर किस प्रकार की उष्णकटिबंधीय कांटेदार झाड़ियाँ यहाँ पर भी पाई जाती हैं। उसके पीछे कारण कारण है। अगर जब हम पर्वतों की चर्चा कर रहे थे तो हमने एक एक पर्वत का वहाँ पे नाम लिया था निर्मल की पर्वत श्रृंखला। निर्मल की पर्वत श्रृंखला क्या होती है? वो पड़ती है तेलंगाना में। और निर्मल की चूँकि जो इधर से आने वाला ये मानसून है, ये जो मानसून इधर से आता है, ये मानसून क्या है और निर्मल की पर्वत श्रृंखला इसके पैरेलल पड़ जाती है, इसके समानांतर पड़ जाती है, तो ये मानसून को रोकती नहीं है और मानसून इसके सहारे से होता हुआ चला जाता है। इसलिए यहाँ पर ये वाला इलाका क्या होता है, वृष्टि छाया क्षेत्र में पड़ जाता है, अर्थात यहाँ पर बारिश जो है वो बहुत कम मात्रा में होती है, न्यूनतम मात्रा में होती है। इसलिए क्या होता है कि यहाँ पर उष्णकटिबंधीय कांटेदार झाड़ियाँ ही पाई जाती है, क्योंकि यहाँ पर भी वर्षा काफ़ी कम मात्रा में होती है। पर्वतीय वनों की बात हो गई, अनूप वन या डेल्टाई वनों की बात हो गई, और इसके अलावा हमने बात कर लिया यहाँ पर उष्णकटिबंधीय कांटेदार झाड़ियों के बारे में। अब बचे हैं जो कौन से वन, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन। सदाबहार वन इनको सदाहरित वन भी कहते हैं। सदाहरित वन हमेशा याद रखिए 200 सेंटीमीटर से जहाँ ऊपर वर्षा, बल्कि 300 सेंटीमीटर से ऊपर जहाँ वर्षा होगी वहीं पर ही पाए जाते हैं। तो पूरा का पूरा जो पश्चिम का तट है, पश्चिम के तट में किनारे किनारे पूरा यहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिश होती रहती है। इसके अलावा दूसरा इलाका अगर हम देखें तो कौन सा है, जहाँ पर हमारा मणिपुर है, मिजोरम है, नागालैंड है, इसके अलावा असम के कुछ इलाके हैं, नागालैंड है, और इसी के सहारे लगते हुए बांग्लादेश के साथ में जो पश्चिम बंगाल का कुछ इलाका है और उड़ीसा का कुछ तटीय भाग है, यहाँ पर भी किस प्रकार के वन पाए जाते हैं, तो अर्ध सदाबहार वन और सदाबहार वन, दोनों प्रकार के वन है, सदाबहार भी और अर्ध सदाबहार भी, ये वन यहाँ पर पाए जाते हैं। तो यह बात हो गई भारत में प्राकृतिक वनस्पतियों के वितरण की। मुख्य रूप से हमने जो बताया कि छह प्रकार के, पांच प्रकार के वन हैं हमारे पास में। उष्णकटिबंधीय पतझड़ वन है, पर्वतीय वन है, डेल्टाई वन है, सदाबहार और अर्ध सदाबहार वन है और उष्णकटिबंधीय कांटेदार झाड़ियाँ हैं। अब बात कर लेते हैं कि वनस्पति क्षेत्र कितने हैं। तो कई बार परीक्षाओं में सीधे तौर से यही प्रश्न पूछा गया कि भारत को कितने वनस्पति क्षेत्रों में बांटा गया है, तो आठ वनस्पति क्षेत्रों में बांटा गया है। पहला क्षेत्र कौन सा है? पश्चिमी हिमालयी क्षेत्र है, जहाँ पे कौन कौन से आते हैं राज्यों की बात करें तो जम्मू कश्मीर, जिसको अब लद्दाख और कश्मीर, वो जम्मू टेरिटरी दोनों यूनियन टेरिटरी बन गए हैं। तो जम्मू कश्मीर और लद्दाख संघ शासित प्रदेश, इसके अलावा क्या है, हिमाचल प्रदेश है और उत्तराखंड है। दूसरा है पूर्वी हिमालयी क्षेत्र। पूर्वी हिमालयी क्षेत्र में कौन सा आता है? असम का कुछ भाग है और इसके अलावा भाग है पूरा का पूरा अरुणाचल प्रदेश का। पूर्वोत्तर के क्षेत्र तीसरा भाग है जिसमें किसको किसको शामिल किया जाता है? मेघालय को शामिल किया जाता है, नागालैंड है, मणिपुर है, मिजोरम है। इसके अलावा गंगा का मैदान है जिसमें गंगा और यमुना दोनों सहायक नदियों का मैदान है। ये पूरा का पूरा इसमें उत्तर प्रदेश आ जाता है, हमारा बिहार आ जाता है, झारखंड के कुछ हिस्से आ जाते हैं। पूर्वी घाट इधर आ जाता है, इधर आ जाता है पश्चिमी घाट और इधर आ जाता है सिंधु का मैदान, सिंधु का मैदान। तो इस प्रकार से और ये लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार को एक वर्ग में रखा गया। इस प्रकार से आठ प्रकार के वनस्पति क्षेत्रों में इसको बांटा गया है। अब बात कर लेते हैं भारतीय जो वनस्पति सर्वेक्षण विभाग है उसकी कुछ बात कर लेते हैं। तेरह फरवरी 1980 को इसकी स्थापना हुई। सर जॉर्ज किंग ने इसकी, इसके संस्थापक थे। मुख्यालय इसका कोलकाता में था और इसके क्षेत्रीय कार्यालय थे नौ। अब इसके उद्देश्य क्या क्या थे? इसमें उद्देश्य था कि पादप संस्था जो संसाधन है उनका अन्वेषण किया जाए और इनके आर्थिक महत्व की पहचान की जाए, जो पौधे हैं उनका काम ये करे। भारत सरकार द्वारा 1954 उन्नीस सौ चौवन में इसका फिर से रिकंस्ट्रक्शन किया गया, पुनर्गठन किया गया। वर्तमान में भारतीय सर्वे वनस्पति सर्वेक्षण जो है ये पर्यावरण, वन, जलवायु परिवर्तन मंत्रालय, दुर्लभ संकटापन्न प्रजातियाँ का सूचीकरण, संरक्षण की नीतियों का विकास करना, वन्य जीव अभ्यारण्य, भंगुर पारितंत्र, राष्ट्रीय उद्यान, जैव मंडल रिजर्व, ये सारा का सारा जो होता है भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण विभाग ही इनको हैंडल करता है। एक रिव्यू कर लेते हैं। पांच प्रकार के मुख्य वन हैं। वनों के वितरण में अब यहाँ पे प्रश्न इस प्रकार से पूछा जाता है कि कौन से वनस्पति क्षेत्र में किस प्रकार के वन पाए जाते हैं। तो आठ प्रकार के इधर हमने वनस्पति क्षेत्र आपको बता दिया है, इधर आपको बता दिया है वनों का वितरण। दूसरा क्या है, कौन से वन सबसे ज़्यादा एरिया में फैले हुए हैं, कौन से वन कम एरिया में फैले हुए हैं, इस प्रकार के आधार पर प्रश्न पूछा जाता है। और दूसरी चीज़ क्या है कि उसके उदाहरण क्या हैं कि उष्णकटिबंधीय वन का कौन सा उदाहरण है, वेलांचली अनूप वन के कौन से पेड़ कौन से उसके उदाहरण हैं, कौन से उष्णकटिबंधीय झाड़ियों के उदाहरण हैं, इससे रिलेटेड प्रश्न यहाँ पर पूछे जाते हैं। दूसरा ये जो एक हमारा मंत्र जो पर्यावरण वन मंत्रालय के अंतर्गत काम करने वाला भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण विभाग है, इसकी स्थापना और संस्थापक के बारे में हमने बात की। दूसरे वीडियो में बात करेंगे हम इन्हीं की विशेषताओं के बारे में, इनके वनों के उदाहरण के बारे में। तो उस वीडियो में हम यहाँ पे हमने अभी कॉन्सेप्ट की बात की है, उस वीडियो में हम फैक्ट्स पे बात करेंगे। दोस्तों अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए हैं तो चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करें और ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताओ, लाइक करो, दोस्तों के साथ शेयर करो। और अगर हमारे व्हाट्सअप से टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में मैसेज करो, हम आपको लिंक भेजेंगे। और उसके बाद में बताओ, इसको कमेंट करो गाइज और बताओ कि ये वीडियो कैसा लगा। पीडीएफ फाइल भी पाना चाहो तो मैसेज करो, पीडीएफ फाइल भी इसके अवेलेबल हैं। Thank you, thank you so much.